Alaikum dear students, open your book on page number 258, mathematics book. आज छः तारीख है जून की, तो हम आज करने जा रहे हैं question number ten. In the following figures find the area of the shaded portion. हमें शेडेड पोर्शन का एरिया निकालना है। देखो बेटा, uh, जो ये शेडेड पोर्शन है ये न ट्रायंगल है न कोई ऐसी रेक्टेंगल है जिसका हम एरिया आसानी से निकाल सकें। अब क्या करेंगे हम, हम आ, सारी इस क्वाड्रिलेटरल का, सारी इस रेक्टेंगल का एरिया निकालेंगे, बाद में इस ट्रायंगल का एरिया निकालेंगे, इस ट्रायंगल का एरिया निकालेंगे, वो इसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे सारे एरिया में से, तो हमें बाकी पोर्शन ये रहेगा, शेडेड पोर्शन जो है उसका एरिया आएगा। बिल्कुल इसी तरह देखो area, area of square park P Q R S, side into side twenty twenty four hundred square centimetres. Area of triangle P T Q, इधर देखेंगे कहाँ है पी टी क्यू, उसका फर्स्ट मैंने इधर लिखा है एरिया उसका one half of base into height, तो आ गया वो हंड्रेड स्क्वायर सेंटी। इसी तरह area of T S U वो भी आएगा इसी तरह फिफ्टी स्क्वायर सेंटीमीटर्स। थर्ड वाला पार्ट है जो एक और एरिया इधर है, मैं दूसरा पार्ट इसका क्वेश्चन का कर रहा हूँ, दूसरा पार्ट जो है वही कर रहा हूँ। पहला वाला क्वेश्चन मैंने आपको कल ही आपको समझाया है, उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी दी है, इधर भी वो किया गया है, मैंने वो किया है, उसका आंसर भी निकाला है। तो अब ये थर्ड वाला पार्ट जो है area of U R Q one half of base into altitude, तो ये शेडेड पोर्शन जो है, अनशेडेड पोर्शन जो है उसका एरिया हम पहले देखेंगे तीन हिस्सों का, फर्स्ट सेकंड थर्ड का कितना आ गया हंड्रेड फिफ्टी हंड्रेड, तो वो आ गया टू फिफ्टी। तो सारा एरिया जो है उसमें से फोर हंड्रेड में से टू हंड्रेड फिफ्टी निकालेंगे, वन हंड्रेड फिफ्टी स्क्वायर सेंटीमीटर्स। उधर जो आप आंसर देखोगे उसमें थोड़ी सी करेक्शन भी है, उधर मीटर्स लिखा है तो उसका भी, उसकी भी करेक्शन करोगे। इसी तरह क्वेश्चन नंबर इलेवन है, एक क्वाड्रिलेटरल है, देखो बीच में एक डायगोनल है, डायगोनल पर एक परपेंडिकुलर है, इस साइड में भी और उस साइड में भी। हमें इस क्वाड्रिलेटरल का एरिया निकालना है। हम कैसे निकालेंगे, हम इसको दो ट्रायंगलों में डिवाइड करेंगे, दो हिस्सों में। देखो एक हिस्सा ऊपर है, ट्रायंगल का एरिया आएगा one half of base into altitude, इसी तरह नीचे वाला है one half of base into altitude. तो उसी तरह हम दो हिस्सों में क्वाड्रिलेटरल को डिवाइड करेंगे, यह आएगी ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल ए डी सी। फिर पहली ट्रायंगल का area one half of base into altitude, one half of base into altitude, same है ये, तो thirty three thirty three sixty six square centimetres. Answer check करना। <coughs> इस तरह आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो गया, लेकिन मुझे उम्मीद है <coughs> टू फिफ्टी नाइन और टू सिक्सटी जो पेज नंबर है उसको आप गौर से पढ़ोगे, उस पर मुख्तलिफ फार्मूलाज है, वो की है इस यूनिट की। तो आ, कल संडे है, आप एंजॉय करोगे इंशाल्लाह और अपनी कॉपी इतवार के दिन कंप्लीट करोगे। Thank you.